नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मेरा नाम भूमिका है और आज के बुलेटिन में आपके लिए ताज़ा तरीन खबरें, ज़रूरी जानकारियां, समाज की आवाज़। बने रहिए हमारे साथ क्योंकि यहाँ हर दिन कुछ नया है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की सुर्खियों के साथ। फातिमा की गिरफ्तारी, मुंबई पुलिस ने धमकी भरे मैसेज भेजने वाली महिला को हिरासत में लिया। सीएम योगी को बाबा सिद्दीकी की तरह मार डालने की दी थी धमकी। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव का भारत पर संभावित असर, सत्ता परिवर्तन से अमेरिकी नीति में क्या बदलाव आएंगे, बदलेगी चीन, ईरान और रूस के संदर्भ में भारत की स्थिति। सेगिलिटी इंडिया का आईपीओ खुलने को तैयार, पाँच नवंबर से निवेशकों के लिए उपलब्ध price band, grey market premium और कंपनी की विकास योजनाओं में अहम बदलाव होने वाले हैं। रोहित बल के अंतिम संस्कार में शामिल हुई प्रमुख हस्तियां स्मृति ईरानी, सलमान खान ने दी श्रद्धांजलि। अंतिम संस्कार उनके भाई ने किया, भावुक पल की झलक झलक आई सामने। भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद की वंदे भारत ट्रेन पर पत्थरबाजी, दिल्ली यात्रा के दौरान हुई घटना, सुरक्षा की चिंता के चलते मामले की जांच शुरू। दिल्ली में कार चालक की दादागिरी, ट्रैफिक पुलिस कर्मियों को बोनट पर लटकाकर 100 मीटर तक घसीटा, वीडियो वायरल होने से मचा हड़कंप। दिवाली पर शाहरुख खान का जलवा, पिछले 30 वर्षों में सबसे बड़े स्टार बने, रोशनी के त्योहार पर दी बेहतरीन फिल्में। फतेहपुर में पत्रकार हत्या मामले में पुलिस ने की बड़ी कार्रवाई, पांच संदिग्धों को गिरफ्तार, गैंगस्टर एक्ट के तहत मामला दर्ज, जांच जारी जारी। अमृतसर से हावड़ा जा रही ट्रेन के डिब्बे में पटाखों के कारण लगी आग, जान बचाने खिड़की से कूदे लोग, चार हुए घायल। रुक करते हैं हरियाणा की खास खबरों की ओर। हरियाणा में राजनीति का बवाल, सुरजेवाला पर भाजपा नेताओं की प्रतिक्रिया। हरियाणा में कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला की एक्सीडेंटल सीएम टिप्पणी पर भाजपा नेताओं ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। भाजपा के राष्ट्रीय सचिव ओम प्रकाश धनखड़ ने कहा कि सुरजेवाला ने अपनी पार्टी पर हमला किया है क्योंकि उनका जनाधार घट रहा है। उन्होंने ये भी याद दिलाया कि एक्सीडेंटल पीएम का जिक्र मनमोहन सिंह के संदर्भ में किया गया था। भाजपा की पूर्व सांसद सुनीता दुग्गल ने सुरजेवाला की टिप्पणियों को मानसिक दिवालियापन बताया, कहते हुए कि वे 2019 में चुनाव हार गए थे। मुख्यमंत्री के पूर्व मीडिया सचिव प्रवीण अन्ने ने सुरजेवाला को नसीहत दी कि उन्हें आसमान की तरफ देखकर थूकना बंद करना चाहिए। उन्होंने हरियाणा में एमएसपी को 14 से बढ़ाकर 24 फसलों पर खरीदी जाने की जानकारी भी दी। इस राजनीतिक बयानबाजी के बीच हरियाणा में सत्तारूढ़ भाजपा और विपक्षी कांग्रेस के बीच की खाई और गहरी होती दिख रही है।
हेमंत सांगवान ने विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। जी हां, हरियाणा के चरखी दादरी के गांव खेड़ी बोरा के युवा मुक्केबाज हेमंत सांगवान ने विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में 90 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीतकर भारत का गौरव बढ़ाया है। और ये प्रतिष्ठित प्रतियोगिता अमेरिका के कोलोराडो में आयोजित की गई थी, जहां हेमंत ने फाइनल बाउट में चार एक से जीत हासिल की। उनकी जीत की यात्रा 28 अक्टूबर को इटली के मुक्केबाज को मात देकर शुरू हुई। इसके बाद उन्होंने कोरिया के खिलाड़ी को हराकर सेमीफाइनल में जगह बनाई। फाइनल में हेमंत ने अमेरिका के मुक्केबाज के खिलाफ शानदार प्रदर्शन किया। हेमंत के कोच हितेश देशवाल, मुख्य कोच विजय शर्मा के मार्गदर्शन में ये उनकी आठवीं महत्वपूर्ण उपलब्धि है। हेमंत का स्वदेश लौटने का कार्यक्रम मंगलवार को है और उनकी इस जीत से गांव में जश्न का माहौल है। दादरी में अवैध हथियारों के साथ तीन युवक गिरफ्तार। जी हां, चरखी दादरी के कबीर नगर निवासी तीन युवकों को पुलिस ने अवैध हथियारों के साथ गिरफ्तार किया है। शमशान घाट रोड पर खड़े इन युवकों के पास से एक पिस्तौल, दो छुरी, चार कारतूस बरामद किए गए। शहर पुलिस थाने में उनके खिलाफ सशस्त्र अधिनियम के तहत केस दर्ज किया गया। पुलिस ने बताया कि शुक्रवार को उनकी स्पेशल स्टाफ टीम महेंद्रगढ़ चौक पर अपराध की रोकथाम के लिए तैनात थी। तभी उन्हें सूचना मिली कि गामड़ी रोड स्थित शमशान घाट के पास तीन युवक अवैध हथियार लिए खड़े हैं। टीम ने मौके पर पहुंच संदिग्ध युवकों को पकड़ा। उनकी पहचान कबीर नगर निवासी साहिल, हर्ष और विशाल के रूप में हुई। तलाशी के दौरान साहिल की पैंट से देसी पिस्तौल और हर्ष और विशाल की जेब से छुरियां, कारतूस बरामद हुए। पुलिस ने बाद में सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। बहादुरगढ़ में आग लगने से पति पत्नी की मौत, एक बच्चा गंभीर रूप से घायल। जी हां, बहादुरगढ़ के छोटूराम नगर में शनिवार रात एक दर्दनाक हादसा हुआ जब एक घर में अचानक आग लग गई। इस घटना में पति पत्नी सिंटू उम्र 25 और उनकी पत्नी निशा जिनकी उम्र 22 है की मौत हो गई और निशा गर्भवती थी, उनकी डिलीवरी कुछ ही दिनों में होने वाली थी। आग लगने के कारण सिंटू के भाई का बेटा प्रिंस भी गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे नागरिक अस्पताल में भर्ती कराया गया। सूचना मिलते ही थाना पुलिस मौके पर पहुंची। शवों को कमरे से बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के लिए नागरिक अस्पताल भेजा। मृतक दंपत्ति बिहार के नालंदा के रहने वाले थे और छोटू राम नगर में अपने मकान में रह रहे थे। घटना के बाद से परिवार के सदस्य और रिश्तेदार घर पहुंच गए, जबकि सुबह होते ही स्थानीय लोगों की भीड़ भी इकट्ठा हो गई और ये घटना पूरे इलाके में शोक और सन्नाटे का माहौल पैदा कर गई और मृतकों की असामयिक मृत्यु ने सभी को गहरे दुख में डाल दिया है। तो ये था आज का बुलेटिन। इसी के साथ आज का बुलेटिन यहीं पर समाप्त होता है। ताज़ा तरीन जानकारियां और नवीन अपडेट्स पाने के लिए जुड़े रहिए Desh Rojana के साथ। देखते रहिए आपका मन पसंदीदा चैनल Desh Rojana, बेबाक सच।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।